Good evening all of you, you are most welcome in Nursing Innovation. तो आज हम आपके लिए लेके आए एक नया topic and topic is enema. So we let's start. सबसे पहले बात कर लेते हैं डेफिनेशन की कि एक्चुअली में enema बोलते किसे। It is a procedure where fluid introduce into the lower bowel through the rectum, यानी कि लोअर बॉवल के अंदर फ्लूइड इंट्रोड्यूस करना ही क्या कहलाता है, enema. ओके, नेक्स्ट बात कर लेते हैं टाइप्स की कि कितने टाइप के होते हैं enema. तो टू टाइप्स होते हैं mainly, first one evacuated enema and then second one retained enema. Next step पे मूव करते हैं तो फर्स्ट वन देख लेते हैं evacuated enema. It is mainly use to evacuate the bowel content, यानी कि नाम से ही पता चल रहा है इवाकुएट करना है किसी भी चीज़ को। तो इसमें क्या करते हैं, बॉवल कंटेंट को इवाकुएट करने के लिए यानी कि रिमूव करने के लिए इसका यूज किया जाता है। ठीक है, अमाउंट ऑफ फ्लूइड, तो जैसा कि आप पढ़ चुके हैं enema का मतलब यही होता है कि फ्लूइड इंसर्ट करना है बोवेल के अंदर। तो बात कर लेते हैं कि इवाकुएटेड enema दे रहे हैं किसी को तो कितना फ्लूइड अपने को लेना है। अगर अडल्ट पेशेंट को देना है तो उसके लिए अपन देख लेते हैं 500 टू 1000 एम एल, यानी कि 500 से 1000 एम एल सॉल्यूशन यूज लेना है। अगर चाइल्ड है तो उसको 250 से 500 एम एल फ्लूइड लेते हैं। अगर इन्फेंट है तो उसके लिए अपन 250 या फिर 250 से नीचे। ठीक है, नेक्स्ट वन पे चलते हैं, टेम्परेचर ऑफ सॉल्यूशन, कि जो सॉल्यूशन ले रहे हैं उसका टेम्परेचर कितना होना चाहिए। अगर अडल्ट पेशेंट को देना है तो उसके लिए जो सॉल्यूशन ले रहे हैं तो उसका टेम्परेचर होना चाहिए one nought five to one ten degree Fahrenheit, यानी कि 105 से 110 डिग्री फ़ारेनहाइट होना चाहिए। अगर चाइल्ड पेशेंट है तो उसके लिए 100 डिग्री फ़ारेनहाइट एंड then अगर इन्फेंट को देना है तो उसके लिए 100 डिग्री फ़ारेनहाइट। चाइल्ड और इन्फेंट के लिए सेम रहेगा 100 डिग्री एंड अडल्ट के लिए 105 से 110 डिग्री फ़ारेनहाइट। ओके, अब बात कर लेते हैं साइज ऑफ enema tube. जो enema ट्यूब है उसकी साइज कितनी होनी चाहिए, यानी कि साइज, जब भी ट्यूब की साइज की बात हो रही है मतलब डायमीटर की बात कर रहे हैं, और डायमीटर हमेशा ल्यूमेन का होता है। तो अगर अडल्ट पेशेंट है तो उसके लिए 22 से 30 फ्रेंच डायमीटर वाला enema ट्यूब यूज लेनी है। एंड सेकेंड वन अगर चाइल्ड है तो उसके लिए 14 टू 18 फ्रेंच होना चाहिए। एंड then अगर इन्फेंट है तो उसकी साइज होना चाहिए 12 फ्रेंच। ओके, नेक्स्ट वन पे मूव करते हैं तो हाइट ऑफ enema can, जो भी enema सॉल्यूशन हम enema कैन के अंदर लेते हैं, जो भी फ्लूइड इंसर्ट करना है उसको कितनी हाइट पे हैंग करना है, यानी कि उस कितनी हाइट पे रखना है उसको, ताकि ग्रेविटी के द्वारा वो फ्लूइड आसानी से बॉल के अंदर इंसर्ट हो सके। ठीक है, तो 18 इंच या फिर 45 सेंटीमीटर, अगर इवाक्यूएटेड enema है तो वहाँ पे enema कैन की हाइट रखेंगे 18 इंच या फिर 45 centimetre. Okay, how long enema tube insert in rectum. अब बात कर रहे थे कि जो ट्यूब है उसको रेक्टम के अंदर कितना इंसर्ट करना है ताकि फ्लूइड आसानी से इंट्रोड्यूस हो जाए और बाहर की तरफ रिमूव ना हो।
अगर अडल्ट पेशेंट है तो वहाँ पे हम three to four inch insert करते हैं, यानी कि seven point five to ten centimetre. अगर चाइल्ड या इन्फेंट है तो one to one point five inch या फिर ढाई से पौने चार सेंटीमीटर। ओके, नेक्स्ट वन बात कर लेते हैं पोजीशन की। पोजीशन कौन सी रखेंगे पेशेंट की एनिमा देते समय? लेफ्ट लेटरल और Sims position, because descending colon is lower than the anus when the patient on her left side. अगर वो लेफ्ट साइड या सिम्स पोजीशन में होगा तो सिम्स में भी लेफ्ट सिम्स पोजीशन देनी, तो क्या होता है कि जो उसका डिसेंडिंग कोलन होता है वो एनस से लोअर हो जाएगा और आसानी से फ्लूइड इंसर्ट हो जाएगा, बैक फ्लो नहीं होगा फ्लूइड का, ठीक है। ये सिम्स पोजीशन आपके सामने and then left lateral position भी आपके सामने। ओके, अब नेक्स्ट स्टेप पे मूव कर लेते हैं। तो बात कर लेते हैं टाइप्स की कि इवाकुएटेड एनिमा एक्चुअली में कितने टाइप्स के होते हैं। तो ये मेनली थ्री टाइप्स के होते हैं। तो फर्स्ट वन देख लेते हैं सिंपल इवाकुएटेड एनिमा। इसमें जो सॉल्यूशन कंटेन है वो क्या क्या रखते हैं, five M G sodium chloride plus में five hundred M L H two O, यानी कि पाँच सौ एम एल वाटर लेंगे, उसके अंदर five M G sodium chloride mix कर देंगे और तैयार हो जाएगा सिंपल इवाकुएटेड एनिमा के लिए सॉल्यूशन। यूजेज, इसका यूज कहाँ पे करते हैं, तो फर्स्ट तो to clean bowel before surgery. अगर सर्जरी करनी है बोवल की तो जी I T tract की कहीं पे भी, तो बोवल को क्लीन करने के लिए हम सिंपल इवाकुएटेड एनिमा का यूज़ लेते हैं। Second one to treat constipation, अगर किसी को कॉन्स्टिपेशन हो चुका है तो वहाँ पे भी सिंपल इवाकुएटेड एनिमा यूज़ में लिया जाता है। अब देख लेते हैं नेक्स्ट वन। तो नेक्स्ट वन टाइप है मेडिकेटेड इवाकुएटेड एनिमा। नाम से पता चल रहा है, in this type of enema the solution made by mixing medication and then insert it. इसमें क्या करते हैं, जो भी सॉल्यूशन लेते हैं उसके अंदर मेडिकेशन मिक्स करते हैं और उसके बाद इंसर्ट करते हैं। इसके पांच टाइप होते हैं, मेडिकेटेड इवाकुएटेड एनिमा के भी पांच टाइप्स होते हैं। तो फर्स्ट वन देख लेते हैं एस्ट्रिंजेंट एनिमा। इसके अंदर जो सॉल्यूशन कंटेंट्स हैं उसकी बात कर लेते हैं। तो टू ग्राम टेनिक एसिड लेते हैं और उसको मिक्स करते हैं छः सौ M L H two O के अंदर, या फिर टू परसेंट सिल्वर नाइट्रेट लेते हैं, उसको मिक्सअप करेंगे छः सौ M L H two O के अंदर, ठीक है। ओके, अब यूज़ देख लेते हैं कि एस्ट्रिंजेंट एनिमा कब देते हैं। अगर किसी पेशेंट को इन्फ्लामेशन हो चुकी है जीआईटी के अंदर तो वहाँ पे to reduce the inflammation. And second one to control GIT bleeding. अगर जीआईटी के अंदर कहीं पे ब्लीडिंग हो चुकी है लोअर बोवेल के अंदर तो उसको ट्रीट करने के लिए भी एस्ट्रिंजेंट एनिमा यूज लेते हैं। अब नेक्स्ट स्टेप पे अपन चल लेते हैं और सेकंड वन टाइप देख लेते हैं, purgative enema. It is most commonly use, सबसे ज़्यादा यूज यही होता है हॉस्पिटल में। सॉल्यूशन कंटेंट क्या रखते हैं, प्योर ग्लिसरीन लेते हैं और कितना लेते हैं, fifteen to thirty M L glycerine लेते हैं। यूज क्या होते हैं परगेटिव एनिमा के, तो यूज की बात कर लेते हैं टू इंड्यूस पेरिस्टालसिस मूवमेंट। अगर किसी पेशेंट के अंदर peristalsis movement due to some reason loss हो चुके हैं, उसको वापस से स्टार्ट करना है तो हम परगेटिव एनिमा यूज लेते हैं। ओके, अब थर्ड वन बात कर लेते हैं मेडिकेटेड एनिमा के टाइप की, तो ऑयल एनिमा होता है। इसके अंदर जो सॉल्यूशन कंटेंट रखते हैं वो रखते हैं ओलाइव ऑयल, या तो ओलाइव ऑयल रख लेते हैं या फिर castor oil plus olive oil दोनों मिक्स करके इंसर्ट करते हैं, ठीक है। यूजेज ऑयल एनिमा कब यूज लिया जाता है? To soften the faecal content. अगर फीकल कंटेंट हार्ड हो चुका है ड्यू टू सम रीजन, यानी कि वाटर की कमी की वजह से या फिर अदर रीजन की वजह से, तो उसको सॉफ्ट करने के लिए हम ऑयल एनिमा इंट्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं नेक्स्ट टाइप की, तो फोर्थ टाइप है एंटी हेलमिंथिक एनिमा। इसके अंदर जो सॉल्यूशन कंटेंट है वो क्या रखने, 60 ग्राम सोडियम क्लोराइड को 600 सौ एम एल वाटर में मिक्स कर रहे हैं और सॉल्यूशन तैयार हो जाएगा एंटी हेलमिंथिक एनिमा के लिए। ओके, नेक्स्ट वन। अब अपन बात करते हैं यूजेज की, तो इसका यूज क्या कर होता है, to destroy the intestinal parasite. अगर इंटेस्टाइन के अंदर कोई पैरासाइट इन्फेक्शन हो चुका है तो उसको ट्रीट करने के लिए हम एंटी हेलमिंथिक एनिमा यूज लेते हैं। नेक्स्ट वन बात कर लेते हैं फिफ्थ टाइप इसका मेडिकेटेड एनिमा का, कार्मेंटिव या फिर एंटीस्पाज्मोटिक एनिमा। इसके अंदर जो सॉल्यूशन कंटेंट्स की बात कर लेते हैं, आठ से सोलह एम एल टर्पेंटाइन लेते हैं, उसको मिक्स करते हैं पाँच सौ से हज़ार एम एल एच टू के अंदर। ओके, नेक्स्ट वन। अब इसका यूज क्या क्या होता है कार्मेंटिव का, नाम से पता चल रहा था, अगर स्पाज्म हो चुका है बोवेल के अंदर या जीआईटी के अंदर तो क्या होगा, गैस वहाँ पे ट्रैप हो जाएगी, रिलीव नहीं हो पाएगी, गैस डिस्टेंशन हो जाता है, तो उसको रिलीव करने के लिए हम कार्मेंटिव एनिमा यूज लेते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं थर्ड टाइप की इवाक्यूएटेड एनिमा के, थर्ड टाइप की cold evacuated enema. It is also known as ice enema. Solution content क्या रखते हैं इसके अंदर, रखते हैं कोल्ड वाटर, ठीक है, कोल्ड वाटर सॉल्यूशन रखते हैं, ठीक है। अब सॉल्यूशन का टेम्परेचर, अब वाटर का टेम्परेचर कितना रखना है, मेन चीज़ ही आती है, तो 65 टू 85 डिग्री फ़ारेनहाइट वाटर का टेम्परेचर रखते हैं। यूजेज क्या होते हैं इसको, हाइपरपायरेक्सिया, अगर किसी पेशेंट के अंदर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, यानी कि one nought five degree Fahrenheit से, यानी कि एक सौ पाँच डिग्री फ़ारेनहाइट से भी ज़्यादा हो चुका है, तो उस कंडीशन में हम कोल्ड इवाक्यूएटेड एनिमा प्रोवाइड करते हैं ताकि टेम्परेचर को रिड्यूस किया जा सके। कॉम्प्लिकेशन क्या हो सकता है इसके, हाइपोथर्मिया हो सकता है सडन, मतलब कि जो बॉडी टेम्परेचर डिक्रीज हो सकता है, तो टाइम टू टाइम अगर ये कोल्ड इवाक्यूएटेड एनिमा दे रहे हैं तो उसका टेम्परेचर चेक कर लेना चाहिए, ठीक है। तो अपन तीन टाइप पढ़ चुके हैं। फर्स्ट टाइप का, फर्स्ट टाइप था इवाक्यूएटेड, उसके भी तीन टाइप पढ़ चुके हैं, simple evacuated, medicated evacuated and cold evacuated enema, ठीक है। अब नेक्स्ट वन बात कर लेते हैं अपन सेकंड टाइप एनिमा का, retained enema. It is use to provide nourishment, medication and anaesthetic. तो ये क्यों यूज किया जाता है, अगर किसी को नरिशमेंट यानी कि किसी के अंदर न्यूट्रिशन की कमी आ चुकी है तो न्यूट्रिएंट देने के लिए, या फिर कोई भी ड्रग देना है तो रिटेंड Enema देते हैं उसे। एंड अगर एनेस्थेटिक पर्पज़ के लिए भी हम एनेस ये रिटेंड Enema प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, clear. It should be made from fluid that will not stimulate pressure. जो रिटेंड Enema है वो उसके अंदर जो फ्लूइड होता है वो ऐसा फ्लूइड तैयार करते हैं जो कि सिर्फ तीन पर्पज प्रोवाइड कर सके, नरिशमेंट, मेडिकेशन पर्पज और एनेस्थेटिक। पेरिस्टालसिस मूवमेंट इंड्यूस नहीं करता है, ऐसा फ्लूइड हम यहाँ पे यूज लेते हैं, ठीक है। अब अमाउंट देख लेते हैं कि कितना सॉल्यूशन हम रिटेंड Enema दे रहे हैं तो यूज में लेते हैं। तो अगर अडल्ट पेशेंट है तो उसके अंदर hundred to one fifty M L, अगर चाइल्ड है तो उसके अंदर हम लेंगे fifty to hundred M L solution, अगर इन्फेंट है तो लेस देन फिफ्टी एम एल और या फिर fifty M L solution. Okay, next हम बात कर लेते हैं टेम्परेचर कितना रखते हैं सॉल्यूशन का। तो बॉडी टेम्परेचर के बराबर रखते हैं, यानी कि थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस या फिर ninety eight point six degree Fahrenheit. Okay, size देख लेते हैं, ट्यूब की साइज़ कितनी रहेगी, सेम एज इवाक्यूएटेड Enema के हिसाब से रहेगी। अगर अडल्ट है तो ट्वेंटी टू से थर्टी फ्रेंच, अगर चाइल्ड है तो फोर्टीन टू एटीन फ्रेंच, अगर इन्फेंट है तो ट्वेल्व फ्रेंच। ओके, हाइट कितनी रखती है, अगर रिटेंड Enema दे रहे हैं तो सॉल्यूशन कैन की हाइट को रखते हैं अपन एट इंच या फिर twenty centimetre. How long enema tube insert, यानी कि रेक्टम के अंदर कितना इंसर्ट करता है करना है Enema ट्यूब को, तो वो करते हैं सेम एज इवाक्यूएटेड Enema के, यानी कि अडल्ट के अंदर तो थ्री टू फोर इंच और अगर चाइल्ड या इन्फेंट है तो उसमें वन टू डेढ़ इंच। अब बात कर लेते हैं अपन टाइप्स की कि रिटेंड Enema कितने टाइप्स के होते हैं। तो मेनली फाइव टाइप्स होते हैं रिटेंड Enema के भी। फर्स्ट वन एनेस्थेटिक Enema, तो इसके अंदर जो सॉल्यूशन क्या रखते हैं वो देख लेते हैं। एवर्टीन नाम की मेडिसिन रखते हैं और इसके अमाउंट रखेंगे डेढ़ सौ से तीन सौ एम जी पर के जी बॉडी वेट, यानी कि जितना बॉडी वेट है, यानी कि एक किलो बॉडी वेट है किसी का, तो उसके अंदर डेढ़ सौ से तीन सौ एम जी एवर्टीन इंसर्ट करते हैं एनेस्थेटिक Enema के अंदर। यूजेज क्या है, नाम से पता चला है, to induce anaesthetic effect for GIT surgery. अगर जीआईटी सर्जरी करनी किसी को तो वहाँ पे एनेस्थेसिया प्रोवाइड करना है तो एनेस्थेटिक Enema प्रोवाइड करते हैं ताकि जीआईटी ट्रैक्ट ही के अंदर ही एनेस्थेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस हो, ठीक है। अब बात कर लेते हैं सेकंड टाइप की न्यूट्रिएंट Enema, तो इसके अंदर सॉल्यूशन कंटेंट की बात कर लेते हैं। तो फर्स्ट वन नॉर्मल सेलाइन और रिंगर लैक्टेट, अगर एज फ्लूइड पर्पज, अगर किसी के अंदर फ्लूइड की कमी आ रही है तब अपने को न्यूट्रिएंट Enema प्रोवाइड करना है, तो जो सॉल्यूशन रखेंगे या तो नॉर्मल सेलाइन या फिर रिंगर लैक्टेट, एक आइसोटोनिक सॉल्यूशन होता है वो इंट्रोड्यूस करते हैं। सेकंड वन देख लेते हैं डीएनएस एंड पेप्टोनाइज मिल्क। अगर न्यूट्रिएंट पर्पज के लिए किसी के अंदर न्यूट्रिशन की कमी आ चुकी है फिर हमें न्यूट्रिएंट Enema देना है तो वहाँ पे हम सॉल्यूशन लेंगे डीएनएस या फिर पेप्टोनाइज मिल्क। डीएनएस क्या होता है, नॉर्मल सेलाइन प्लस में डी फाइव डब्ल्यू यानी डेक्सट्रोज फाइव परसेंट इन वाटर, ठीक है, वो डीएनएस होता है, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन होता है, ठीक है।
नेक्स्ट बात कर लेते हैं यूजेज की कि न्यूट्रिएंट एनिमा कब देते हैं और क्या काम आता है। टू इंट्रोड्यूस फ्लूइड और न्यूट्रिएंट, किसी के अंदर फ्लूइड या न्यूट्रिएंट की कमी आ चुकी है तो हम न्यूट्रिएंट एनिमा प्रोवाइड करते हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं थर्ड टाइप की स्टिमुलेंट एनिमा। तो सॉल्यूशन कंटेंट क्या रखना है इसमें, two table spoon black coffee लेना है और उसको मिक्स करना है seven hundred M L water के अंदर, ठीक है। अब बात कर लेते हैं वन टेबल स्पून किसके बराबर होता है, फिफ्टीन एम एल होता है वन टेबल स्पून, तो टू टेबल स्पून कितना होगा, thirty M L black coffee powder को मिक्स कर देंगे seven hundred M L water के अंदर, ठीक है। अब इसके यूजेज देख लेते हैं, स्टिमुलेंट एनिमा कहाँ पे यूज लेते हैं। अगर किसी के अंदर ओपियम पॉइजनिंग हो चुकी है तो उसको ट्रीट करने के लिए, एंड सेकेंड वन किसी के शोक या फिर जीआईटी कोलैप्स हो चुका है तो वहाँ पे हम स्टिमुलेंट एनिमा यूज ले सकते हैं। ओके, अब बात कर लेते हैं अपन फोर्थ टाइप की, and that is the sedative enema. Usage to induce sleep, अगर किसी को स्लीप इंसोमनिया की कंडीशन हो चुकी है तो स्लीप इंड्यूस करने के लिए देते हैं ताकि जल्दी से जीआईटी ट्रैक्ट के अंदर इंसर्ट कर दें जो भी मेडिसिन है एनिमा के थ्रू, एंड जल्दी से एब्जॉर्प्शन होके वो अपना स्लीप इंड्यूस करवा दे, ठीक है। फिफ्थ वन है इमोलिएंट एनिमा। तो इसके अंदर सॉल्यूशन कंटेंट क्या रखते हैं, तो इसके अंदर रख देंगे डाइको डायोक्टाइल सोडियम सल्फोसक्सिनेट और डायोक्टाइल कैल्शियम सल्फोसक्सिनेट, ये दो टाइप्स की कंटेंट हम इंड्यूस करते हैं अगर इमोलिएंट एनिमा देना है तो किसी को। यूज़ क्या है इसके, तो इसका एक मेन यूज़ है टू सॉफ्ट और स्मूथ the intestinal mucosa. किसी भी रीजन से अगर इंटेस्टाइनल म्यूकोजा हार्ड हो चुकी है तो उसको स्मूथ और सॉफ्ट करने के लिए हम इमोलिएंट एनिमा प्रोवाइड करते हैं। ओके, अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट स्टेप की। तो इंडिकेशन देख लेते हैं कि एनिमा कौन कौन सी कंडीशन में प्रोवाइड किया जाता है मेनली रूप से। तो मेनली रूप से अगर किसी पेशेंट को कॉन्स्टिपेशन हो चुका है तो हम एनिमा दे सकते हैं। सेकंड वन, किसी को जीआईटी सर्जरी करनी है तो वहाँ पे बोवल को एम्प्टी करना पड़ता है, जो फिकल मटेरियल निकालना पड़ता है, तो तब भी हम एनिमा का यूज़ कर सकते हैं बोवल एम्प्टी के लिए। थर्ड वन बात करते हैं बिफोर बोवल एग्जामिनेशन। अगर किसी के बोवल एग्जामिनेशन या फिर एक्सरे वगैरह करना है बोवल का, तो वहाँ पे जो फीकल कंटेंट को रिम आउट करना पड़ता है ताकि अच्छी तरीके से विजुअलाइज हो सके, तो उसके लिए हम एनिमा का यूज़ ले सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कॉन्ट्राइंडिकेशन की कि कौन सी ऐसी कंडीशंस हैं जहाँ पे एनिमा यूज़ नहीं लेना चाहिए। तो फर्स्ट हो गया acute inflammatory disease of GIT, यानी कि जीआईटी के अंदर कोई भी एक्यूट इन्फ्लामेटरी डिजीज़ हो चुकी है तो वहाँ पे नहीं लेना चाहिए। जैसे कि अपेंडिसाइटिस। अपेंडिसाइटिस में क्या होता है कि अपेंडिक्स के अंदर फ्लूइड कलेक्शन हो जाता है और इन्फ्लामेशन हो जाता है, तो परफोरेशन के ज़्यादा चांसेस होते हैं अगर एनिमा दे दिया तो। अगर अपेंडिक्स परफोरेट हो गई तो वो पेरिटोनाइटिस क्रिएट कर सकती है और पेशेंट की जान भी जा सकती है। सेकेंड वन बात कर लेते हैं अगर किसी के फीकल स्टोन हो चुका है तो फीकल स्टोन के अंदर क्या होता है कि जीआईटी के अंदर कोई भी फीकल स्टोन बन चुका है तो वो क्या कर देगा, जो भी मटेरियल पास आउट होता है वो पास आउट नहीं होगा, ब्लॉकेज हो जाएगा और वो डायलेट कर देगा जीआईटी को। अगर फिर एनिमा देते हैं तो वो परफोरेशन के चांसेस बढ़ जाते हैं।
रेक्टल प्रोलेप्स यानी कि जो रेक्टम हो वो प्रोलेप्स का मतलब होता है कि एक ऑर्गन अपनी जो पोजीशन से दूसरी पोजीशन में जा चुका है, करेक्ट पोजीशन पे नहीं है, डिसलोकेट हो चुका हो अपनी पोजीशन से। तो अगर रेक्टम डिसलोकेट हो चुका अपनी पोजीशन से तो तब भी हम एनिमा प्रोवाइड नहीं करते। थर्ड वन है सी ए डी, अगर कोरोनरी आर्टरी हार्ट डिजीज़ हुई है तो उसके अंदर भी नहीं देते, क्योंकि क्या होता है कि जैसे हम एनिमा देते हैं तो पेरिस्टालसिस मूवमेंट बढ़ जाते हैं और पेरिस्टालसिस मूवमेंट बढ़ने से वहाँ पे मेटाबॉलिक नीड, ऑक्सीजन डिमांड और ब्लड की डिमांड बढ़ जाती है। और एक्चुअली में सी ए डी के अंदर पहले ही हार्ट के पास प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं हो पा रही है, अब हार्ट का फंक्शन अचानक से बढ़ेगा तो हार्ट को ज़्यादा नीड होगी, तो ब्लड वैसे ही नहीं जा रहा है कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ होने की वजह से, तो और ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं, एम आई या एंजाइना क्रिएट होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब नेक्स्ट स्टेप पे देख लेते हैं हम प्रोसीजर इक्विपमेंट की एक्चुअली में कौन कौन सी चीज़ें यूज़ में लेते हैं एनिमा प्रोवाइड करते समय। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो Enema can और ट्यूब लेते हैं। तो आपके सामने पेज से डायग्राम कि Enema can actually में कैसा दिखाई देता है और Enema ट्यूब कैसी होती है। सेकेंड इक्विपमेंट जेली लेते हैं। जेली क्यों यूज़ लेते हैं उसकी बात कर लेते हैं, to lubricate the enema tube, ताकि ट्यूब को आसानी से इंसर्ट किया जा सके रेक्टम के अंदर, ठीक है। और थर्ड वन है Enema सॉल्यूशन, ठीक है, वो तो है ही क्योंकि सॉल्यूशन ही फ्लूइड ही तो इंट्रोड्यूस करते हैं Enema के अंदर। और अपन देख चुके हैं कि अलग अलग टाइप के हिसाब से अलग अलग Enema सॉल्यूशन यूज़ में लिए जाते हैं। क्लियर। नेक्स्ट वन देख लेते हैं कि कौन सा इक्विपमेंट यूज लिया जाता है। एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन यूज़ में लेते हैं to clean the anal area, ताकि एनल एरिया को अच्छी तरीके से क्लीन किया जा सके और इन्फेक्शन के चांसेस को रिड्यूस किया जा सके। फिफ्थ वन बात कर लेते हैं ग्लव्स। तो ग्लव्स आपके सामने पेश हैं और ये भी इन्फेक्शन को स्प्रेड होने से प्रिवेंट करने के लिए यूज में लिए जाते हैं। अब बात कर लेते हैं अपन मेन चीज़ की, how to give Enema, कि अब सब कुछ तो हो चुका है कि कौन से टाइप का Enema कब देना चाहिए, कौन सा सॉल्यूशन यूज में लेना चाहिए, कौन सी कंडीशन में देना चाहिए और कौन सी कंडीशन में Enema नहीं देना चाहिए और कौन कौन से इक्विपमेंट्स यूज में लेने चाहिए। बट अब बात आती है कि Enema कैसे प्रोवाइड करते हैं, तो उसकी प्रोसेस देख लेते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम पोजीशन प्रोवाइड कर देंगे, पोजीशन रहेगी लेफ्ट लेटरल या सिम्स पोजीशन, ठीक है। पोजीशन दे चुके हैं पेशेंट को एंड then उसके बाद क्या करना है, जेली अप्लाई कर लेंगे Enema ट्यूब पे लुब्रिकेट करने के लिए, ठीक है, वो अप्लाई हो चुकी है। एंड उसके बाद इंसर्ट कर देंगे Enema ट्यूब को रेक्टम के अंदर, ठीक है, इंसर्ट कर चुके हैं। एंड then उसके बाद की प्रोसेस की बात कर लेते हैं। तो उसके बाद क्या करेंगे, हम जो Enema can है उसको स्टैंड पे हैंग कर देंगे अकॉर्डिंग टू टाइप। अगर इवाकुएटेड है तो 18 इंच पर और रिटेंड Enema है तो 8 इंच पर, ठीक है, ताकि ग्रेविटी फोर्स के द्वारा जो फ्लूइड आसानी से बोवल के अंदर इंट्रोड्यूस हो सके।
एंड नेक्स्ट स्टेप पे ये सब कर चुके हैं, उसके बाद क्या करते हैं, फ्लूइड देना स्टार्ट कर देते हैं, ओपन कर देते हैं ट्यूब को ताकि फ्लूइड इंसर्ट हो जाए। ठीक है, अब आपके सामने लाइव दिखा देते हैं कि एक्चुअली में किस टाइप से अपन एनिमा प्रोवाइड करते हैं। तो ट्यूब इंसर्ट कर देंगे लुब्रिकेशन के बाद, ये ट्यूब इंसर्ट कर चुके हैं बोवल के अंदर, ठीक है, रेक्टम के थ्रू। और उसके बाद हैंग कर देंगे जो कैन है उसको, सॉल्यूशन कैन को स्टैंड के ऊपर। उसके बाद स्टार्ट कर देंगे एनिमा प्रोवाइड करना। इस तरीके से फ्लूइड इंट्रोड्यूस हो चुका है और धीरे धीरे ये पूरे बोवल के अंदर स्प्रेड हो जाता है और अपना काम करना स्टार्ट कर देता है, अपनी इफेक्टिवनेस प्रोवाइड करता है वहाँ पे जाके। ठीक है, ठीक है, तो आज का सेशन यहीं पे ख़त्म होता है। Wish you very all the best and thanks for watching.